सड़क पास आ गई थी। वहीं एक गड्ढे से अचानक आवाज आई, करफौन है सरफाला। दारोगा जी का हाथ अपनी रिवॉल्वर पर चला गया। सिपाहियों ने ठिठक कर राइफलें संभाली। तब तक गड्ढे ने दोबारा आवाज दी, करफौन है सरफाला। एक सिपाही ने दरोगा जी के कान में कहा, गोली चल सकती है, पेड़ के पीछे हो लिया जाए हुजूर। पेड़ उनके पास से लगभग पांच गज की दूरी पर था। दरोगा जी ने सिपाहियों से फुसफुसाकर कहा, तुम लोग पेड़ के पीछे हो जाओ, मैं देखता हूं। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है the serious comedy show में। दोस्तों, श्रीलाल शुक्ल के राग दरबारी से कौन ऐसा व्यंग प्रेमी होगा जो अपरिचित होगा। उसी राग दरबारी का एक भाग आज मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, जिसका शीर्षक है करफोन है सरफाला, श्रीलाल शुक्ल। शिवपालगंज गांव था, पर वो शहर से नजदीक और सड़क के किनारे था, इसलिए बड़े बड़े नेताओं और अफसरों को वहां तक आने में सैद्धांतिक ऐतराज नहीं हो सकता था। कुओं के अलावा वहां कुछ हैंडपंप भी लगे थे, इसलिए बाहर से आने वाले बड़े लोग प्यास लगने पर अपनी जान को खतरे में डाले बिना वहां का पानी पी सकते थे। खाने का भी सुविधा था। वहां के छोटे मोटे अफसरों में कोई न कोई ऐसा निकल ही आता था जिसके ठाट बाट देखकर वहां वाले उसे परले सिरे का बेईमान समझते, पर जिसे देखकर ये बाहरी लोग आपस में कहते, कितना तमीजदार है, बहुत बड़े खानदान का लड़का है, देखो ना इसे चीको साहब की लड़की ब्याही है। इसलिए भूख लगने पर अपनी ईमानदारी को खतरे में डाले बिना वे लोग वहां खाना भी खा सकते थे। कारण जो भी रहा हो, उस मौसम में शिवपालगंज में जननायकों और जनसेवकों का आना जाना बड़े जोर से शुरू हुआ था। उन सबको शिवपालगंज के विकास की चिंता थी और नतीजा ये होता था कि वे लेक्चर देते थे। वे लेक्चर गंजहों के लिए विशेष रूप से दिलचस्प थे, क्योंकि इसमें प्रायः शुरू से ही वक्ता श्रोता को और श्रोता वक्ता को बेवकूफ मानकर चलता था, जो कि बातचीत के उद्देश्य से गंजहों के लिए आदर्श परिस्थिति है। फिर भी लेक्चर इतने ज्यादा होते थे कि दिलचस्पी के बावजूद लोगों को अपच हो सकता था। लेक्चर का मजा तो तब है जब सुनने वाले भी समझें कि ये बकवास कर रहा है और बोलने वाला भी समझे कि मैं बकवास कर रहा हूं। पर कुछ लेक्चर देने वाले इतनी गंभीरता से चलते कि सुनने वाले को कभी-कभी लगता था कि यह आदमी अपने कथन के प्रति सचमुच ईमानदार है। ऐसा संदेह होते ही लेक्चर गाढ़ा और फीका बन जाता था और श्रोताओं के हाजमे के बहुत खिलाफ पड़ता था। ये सब देखकर गंजहों ने अपनी अपनी तंदुरुस्ती के अनुसार लेक्चर ग्रहण करने का समय चुन लिया था। कोई सवेरे खाना खाने के पहले लेक्चर लेता था, कोई दोपहर को खाना खाने के बाद। ज्यादातर लोग लेक्चर की सबसे बड़ी मात्रा दिन के तीसरे पहर ऊँघने और शाम को जागने के बीच में लेते थे।
उन दिनों गांव में लेक्चर का मुख्य विषय खेती था। इसका ये अर्थ कदापि नहीं कि पहले कुछ और था। वास्तव में पिछले कुछ कई सालों से गांव वालों को फुसलाकर बताया जा रहा था कि भारतवर्ष एक खेतीहर देश है। गांव वाले इस बात का विरोध नहीं करते थे, पर प्रत्येक वक्ता शुरू से ही ये मानकर चलता था कि गांव वाले इस बात का विरोध करेंगे, इसलिए वे एक के बाद एक दूसरा तर्क ढूंढकर लाते थे और ये साबित करने में लगे रहते थे कि भारतवर्ष एक खेतीहर देश है। इसके बाद वे ये बताते थे कि खेती की उन्नति ही देश की उन्नति है। फिर आगे की बात बताने से पहले ही प्रायः दोपहर के खाने का वक्त हो जाता और वो तमीजदार लड़का जो बड़े संपन्न घराने की औलाद हुआ करता था और जिसको चीको साहब की लड़की ब्याही रहा करती थी, वक्ता की पीठ का कपड़ा खींच खींच कर इशारे से बताने लगता कि चाचा जी खाना तैयार है। कभी कभी कुछ वक्तागण आगे की बात भी बता ले जाते थे और तब मालूम होता कि उनके आगे की और पीछे की बात में कोई फर्क नहीं था, क्योंकि घूम फिर कर बात यही रहती थी कि भारत एक खेतीहर देश है, तुम खेतीहर हो, तुमको अच्छी खेती करनी चाहिए, अधिक अन्न उपजाना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति इसी संदेह में गिरफ्तार रहता था कि काश्तकार अधिक अन्न नहीं पैदा करना चाहते। लेक्चरों की कमी विज्ञापनों से पूरी की जाती थी और एक तरह से शिवपालगंज में दीवारों पर चिपके या लिखे हुए विज्ञापन वहां की समस्याओं और उनके समाधानों का सच्चा परिचय देते थे। मिसाल के लिए समस्या थी कि भारतवर्ष एक खेतीहर देश है और किसान बदमाशी के कारण अधिक अन्न नहीं उपजाते। इसका समाधान ये था कि किसानों के आगे लेक्चर दिया जाए और उन्हें अच्छी अच्छी तस्वीरें दिखाई जाएं। उनके द्वारा उन्हें बताया जाए कि तुम अगर अपने लिए अन्न पैदा नहीं करना चाहते तो देश के लिए करो। इसी से जगह जगह पोस्टर चिपके हुए थे जो काश्तकारों से देश के लिए अधिक अन्न पैदा कराना चाहते थे। लेक्चरों और तस्वीरों का मिला जुला असर काश्तकारों पर बड़े जोर से पड़ता था और भोले से भोला काश्तकार भी मानने लगता था कि हो ना हो इसके पीछे भी कोई चाल है। शिवपालगंज में उन दिनों एक ऐसा विज्ञापन खास तौर से मशहूर हो रहा था जिसमें एक तंदुरुस्त काश्तकार सिर पर अंगोछा बांधे, कानों में बालियां लटकाए और बदन पर मिर्जई पहने गेहूं की ऊंची फसल को हंसिए से काट रहा था। एक औरत उसके पीछे खड़ी हुई अपने आप से बहुत खुश कृषि विभाग के अफसरों वाली हंसी हंस रही थी। नीचे और ऊपर अंग्रेजी और हिंदी अक्षरों में लिखा था, अधिक अन्न उपजाओ।
मिर्जई और बाली वाले काश्तकारों में जो अंग्रेजी के विद्वान थे उन्हें अंग्रेजी इबारत से और जो हिंदी के विद्वान थे उन्हें हिंदी से परास्त करने की बात सोची गई थी। और जो दोनों में से एक भी भाषा नहीं जानते थे वे भी कम से कम आदमी और औरत को तो पहचानते ही थे। उनसे आशा की जाती थी कि आदमी के पीछे हंसती हुई औरत की तस्वीर को देखते ही उसकी ओर पीठ करके दीवानों की तरह अधिक अन्न उपजाना शुरू कर देंगे। ये तस्वीर आजकल कई जगह चर्चा का विषय बनी थी, क्योंकि यहां वालों की निगाह में तस्वीर वाले आदमी की शक्ल कुछ कुछ बद्री पहलवान से मिलती थी। औरत की शक्ल के बारे में गहरा मतभेद था। वो गांव की देहाती लड़कियों में से किसकी थी ये अभी तक तय नहीं हो पाया था। वैसे सबसे ज्यादा जोर शोर वाले विज्ञापन खेती के लिए नहीं, मलेरिया के बारे में थे। जगह जगह मकानों की दीवारों पर गेरू से लिखा गया था, मलेरिया को खत्म करने में हमारी मदद करो, मच्छरों को समाप्त हो जाने दो। यहां भी ये मानकर चला गया था कि किसान गाय भैंस की तरह मच्छर भी पालने को उत्सुक हैं और उन्हें मारने के पहले किसानों का हृदय परिवर्तन करना पड़ेगा। हृदय परिवर्तन के लिए रौब की जरूरत है, रौब के लिए अंग्रेजी की जरूरत है। इस भारतीय तर्क पद्धति के हिसाब से मच्छर मारने और मलेरिया उन्मूलन में सहायता करने की सभी अपीलें प्रायः अंग्रेजी में लिखी गई थीं। इसलिए प्रायः सभी लोगों ने इनको कविता के रूप में नहीं, चित्रकला के रूप में स्वीकार किया था और गेरू से दीवार रंगने वालों को मनमानी अंग्रेजी लिखने की छूट दे दी थी। दीवारें रंगती जाती थी, मच्छर मरते जाते थे, कुत्ते भौंका करते थे, लोग अपनी राह चलते रहते थे। एक विज्ञापन भोले भाले ढंग से बताता था कि हमें पैसा बचाना चाहिए। पैसा बचाने की बात गांव वालों को उनके पूर्वज मरने के पहले ही बता गए थे और लगभग प्रत्येक आदमी को अच्छी तरह से मालूम था। इसमें सिर्फ इतनी नवीनता थी कि यहां भी देश का जिक्र था। कहीं कहीं इशारा किया गया था कि अगर तुम अपने लिए पैसा नहीं बचा सकते तो देश के लिए बचाओ। बात बहुत ठीक थी, क्योंकि सेठ साहूकार, बड़े बड़े ओहदेदार, वकील, डॉक्टर, ये सब तो अपने लिए पैसा बचा ही रहे थे। इसलिए छोटे छोटे किसानों को देश के लिए पैसा बचाने में क्या ऐतराज हो सकता था। सभी इस बात से सिद्धांत रूप में सहमत थे कि पैसा बचाना चाहिए। पैसा बचाकर किस तरह कहां जमा किया जाएगा, ये बातें भी विज्ञापनों और लेक्चरों में साफ तौर से बताई गई थी और लोगों को उनसे भी कोई आपत्ति न थी। सिर्फ लोगों को यही नहीं बताया गया था कि कुछ बचाने के पहले तुम्हारी मेहनत के एवज में तुम्हें कितना पैसा मिलना चाहिए। पैसे की बचत का सवाल आमदनी और खर्च से जुड़ा हुआ है। इस छोटी सी बात को छोड़कर बाकी सभी बातों पर इन विज्ञापनों में विचार कर लिया गया था और लोगों ने इसको इस भाव से स्वीकार कर लिया था कि ये बेचारे दीवार पर चुपचाप चिपके हुए हैं, न दाना मांगते हैं, न चारा, न कुछ लेते हैं न देते हैं, चलो इन तस्वीरों को छेड़ो नहीं।
पर रंगनाथ को जिन विज्ञापनों ने अपनी ओर खींचा वे पब्लिक सेक्टर के विज्ञापन न थे, प्राइवेट सेक्टर की देन थे। उनसे प्रकट होने वाली बातें कुछ इस प्रकार थी। उस क्षेत्र में सबसे ज्यादा व्यापक रोग दाद है। एक ऐसी दवा है जिसको दाद पर लगाया जाए तो उसे जड़ से आराम पहुंचता है। मुंह से खाया जाए तो खांसी जुकाम दूर होता है। बताशे में डालकर पानी से निगल लिया जाए तो हैजे में लाभ पहुंचता है। ऐसी दवा दुनिया में कहीं नहीं पाई जाती। उसके आविष्कारक अभी तक जिंदा है। ये विलायत वालों की शरारत है कि उन्हें आज तक नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। इस देश में और भी बड़े बड़े डॉक्टर हैं जिनको नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। एक कस्बा जहानाबाद में रहते हैं और चूंकि वहां बिजली आ चुकी है इसलिए वे नामर्दी का इलाज बिजली से करते हैं। अब नामर्दों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। एक दूसरे डॉक्टर जो कम से कम भारतवर्ष भर में तो मशहूर हैं ही, बिना ऑपरेशन के अंड वृद्धि का इलाज करते हैं। और ये बात शिवपालगंज में किसी भी दीवार पर तालकोर के हरूफ में लिखी हुई पाई जा सकती है। वैसे बहुत से विज्ञापन बच्चों में सूखा रोग, आंखों की बीमारी और पेचिश आदि से भी संबद्ध है, पर असली रोग संख्या में कुल तीन ही हैं: दाद, अंड वृद्धि और नामर्दी। और इनके इलाज की तरकीब शिवपालगंज के लड़के अक्षर ज्ञान पा जाने के बाद ही दीवारों पर अंकित लेखों के सहारे जानना शुरू कर देते हैं। विज्ञापनों की इस भीड़ में वैद्य जी का विज्ञापन नवयुवकों के लिए आशा का संदेश अपना अलग व्यक्तित्व रखता था। वो दीवारों पर लिखे नामर्दी के बिजली से इलाज जैसे अश्लील लेखों के मुकाबले में नहीं आता था। वो छोटे मोटे नुक्कड़ों, दुकानों और सरकारी इमारतों पर जिनके पास पेशाब करना और जिन पर विज्ञापन चिपकाना मना था, टीन की खूबसूरत तख्तियों पर लाल हरे अक्षरों में प्रकट होता था और सिर्फ इतना कहता था, नवयुवकों के लिए आशा का संदेश। नीचे वैद्य जी का नाम था और उनसे मिलने की सलाह थी। एक दिन रंगनाथ ने देखा रोगों की चिकित्सा में एक नया आयाम जुड़ रहा है। सवेरे से ही कुछ लोग दीवार पर बड़े बड़े अक्षरों में लिख रहे हैं, बवासीर। शिवपालगंज की उन्नति का लक्षण था। बवासीर के चार आदमकद अक्षर चिल्लाकर कह रहे थे कि यहां पेचिश का युग समाप्त हो गया है। मुलायम तबीयत, दफ्तर की कुर्सी, शिष्टतापूर्ण रहन सहन, चौबीस घंटे चलने वाले खान पान और हल्के परिश्रम का युग धीरे धीरे संक्रमण कर रहा है और आधुनिकता के प्रतीक जैसे बवासीर सर्वव्यापी नामर्दी का मुकाबला करने के लिए मैदान में आ रही है। शाम तक वो दैत्याकार विज्ञापन एक दीवार पर रंग बिरंगी छाप छोड़ चुका था और दूर दूर तक ऐलान करने लगा था, बवासीर का शर्तिया इलाज। देखते देखते चार छह दिन में ही सारा जमाना बवासीर और उसके शर्तिया इलाज के नीचे दब गया।
मित्रों, ये श्रीलाल शुक्ल के व्यंग उपन्यास राग दरबारी का एक हिस्सा है। मुझे उम्मीद है कि आपको सुनकर आनंद आया होगा और आप इस किताब को यदि आपने नहीं पढ़ी है तो मंगाकर ज़रूर पढ़ेंगे। The serious comedy show पर आपके आगमन का बहुत बहुत धन्यवाद।